हेलो दोस्तों कैसे हैं आप तो स्वागत करता हूं मैं आपने चैनल कैड मसाला में आज मैं हाज जिरू हूं आपके लिए एक नए स्रीज लेकर जिसमें मैं आपको ओटोकेड की कुछ की ड्रोइंग की प्रैक्टिस करवाने वाला हूं तो चलिए दोस्तों उस प्रैक्टिस को शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसे कि आप यह लैप साइड में को देख पा रहे हैं यह तो इस ड्रोइंग में ओटोकेड की जो इंपोर्टेंट कमांड है उन सभी का इसमें यूज सकती है ठीक है दोस्तों तो दोस्तों को बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसकी आउटर लाइन को ड्रो करना होगा आउटर लाइन को बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक रेक्टेंगल करूंगा और रेक्टेंगल कितने को होगा मेरा यह जो इसकी लैंद है वन फोर्टीन और जो इसकी width है 81.5 तो चलिए दोस्तों इस rectangle को ड्रो कर लेते हैं rectangle की command होती है rec enter मैंने एक point दिया उसके बाद में मुझे देनी है इसकी dimension तो मैं यहाँ dimension पर click करूँगा यहाँ पर और यह पूछ रहा है विसकी rectangle की length कितनी है तो rectangle की length है 114 मैं यहाँ टाइप को डिनों 114 ठीक है दोस्तों अब यह पूछ रहा है rectangle की width कितनी है तो rectangle की width है 81.5 यह मेरा rectangle बन गया इस तरह से ठीक है दोस्तों तो rectangle तो हमारा बन गया अब इसके बाद क्या करना है तो इसके बाद मैं सबसे पहले यह जो corner है edge जो है यह cut हुए है हमारे main edge को cut करता हूँ जो edge हमारे cut होते हैं उसको हम chamfer बोलते हैं तो chamfer यह हमारे के दिस्टेंस का लगा हुआ है जैसे कि यहाँ पर 10 दिखाया हुआ है और यहाँ पर x और y दोनों में 10 10 तो chamfer की distance है हमारी वह 10 10 है चलिए उसको apply करते हैं मैंने दिया c h a enter और यहाँ पर मैं सेलेक्ट करता हूँ distance को और यहाँ पर 10 है मैं enter कर देता हूँ अगर 10 नहीं होता तो मुझे 10 पूट करना होता और यहाँ वाई में भी second चैंफर डिस्टेंस भी 10 ही है मैं अगें एंटर कर देता हूँ तो दोस्तों यह चारो कोनर पर मुझे चैंफर लगाना है तो यहाँ मैं यूज करने वाला हूँ रख्यंश करना हो Α00 को मुल्टिपल से औरबर नहीं लेना पड़ेगा इग वर साम भूारारी वा च्रौप लाइन स्क्रवा राइन परफ्ष लाइन स्ट लाइन इस लाइन स्क्राट असट लैन स्ट लाइन इस फालाप दिखा ना एक दोस्तों दोस्तों में जो भी कमांड यूज होने वाली है अगर आपके उन कमांड से रिलेटेड कोई डाउट है या फिर आप कमांड को डीपी सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा आप कभी भी एनी टाइम हमारी चैनल पर जाकर उस व उसको ट्रों करने के लिए सबसे पहले मुझे करना होगा एक छें लयल लगानी होगी यह टेन धिली लिलता हूं ृप मैं यह एंटर यह मां लगता हूं रहिए यहां पर मुझे यहां rescued प्र वाली लाईर युश्किन गजिया हुआ ध्या supposed to करा दूँगा तेख लिजे कैसे मैंने सेलेक्ट किया बेस पॉइंट दिया इधर और इस तरह से मेरी लाइन लग गई और दोस्तों अब इसमें कहरा है यह तैन रेडियस का आर्क लगा हुआ है अब मुझे यह आर्क लगाना है इस पॉइंट से तो मैं एक सरकल बना लेता हो मैं 10 और अब इसका जो एक्ष्टा पार्ट है यूजलेस है वह मैं कर देता हूं तो ट्रिम कमांड के लिए मैं देता हूं ट्र डवल एंटर इस तरह से और यह भी मैंने डिलेट कर दिया हूं यह लाइन भी यूजलेस है ठीक है दोस्तों देख लेते हैं कि हमने जो लग बना हुआ था हमारा एक्षड़ेट बन चुका है तो सामने भी उसी तरह से बनाना है हमें ल एंटर यह हमने दिया टैन की डिस्टैंस और इसको दिया मैंने कोपी टैन इदर कोपी और अब सरकल यह एंटर टैन डिडिस का सर्कल और एक्षट आपार्ट को कर देना है इस त दोस्तों डी आरे एंटर इस तरह से डी एलाई एंटर ठीक दोस्तों तो हमारे आमने सामने के गेट बन चुके है अब आ रही है हमारे लेफ्ट और राइट के जो गेट है उन्हें बनाने की तो जैसे कि इसमें चोड़ाई है उस गेट की 24 और रेडियस इसमें है 12 और जो इसको देख यह देख अंभी पहले मैं सबसे पहले लेता हूं ये हमारे सेंटर है और सेंटर से यह कितने की लाइन लगानी है लाइत फ़ीक तो मैंने अधर पईओंड आंगा मैंने दिया कमांड ऊपर मुझे करना है इस वार 24 है तो मैं 12 12 हूँगा मैंने दिया उपर 12 एंटर नीचे भी 12 एक दोस्तो इस वार जो हमारा रेडियस है जो आर्क है वो 12 रेडियस का है तो यह उपर और नीचे वालो में तो मैंने सर्कल लगा कर आपको दिखाया था अब मै इस यहां पर दिखाऊंगो direct arc से कैसे लगए तो मैं उसके लिए पर जाता हूँ और यहां मैं देता हूं start and radius यह वाला मैं 13.5 है अब जो एक्स्रा है वो मैं ठिर्म कर दिता हूँ ठीक है दोस्तों अब सेम इधर की सइड भी हमें बनाना है तो दोस्तों वीडियो को इसमगें नहां करें मैं स्टैप चेंज कर रहा हूँ जैसे कि मैंने पहले अब यूज चोड़ाए хотите यहां पर मैंने पूरप से बनाया था यहां पर मैंने आर्फ से नहीं नहीं तो यह सेम यही तरह लिए यहां चुरूररा देता हूने उलक से और यहां मैं देता हूं सो चोड़ाई डिता हूं जैसे मैं इ ness ahora क्मार्ण आउपस tempel यह हमारा मिर कमार्ण सब्सक्राइब देता हूं तो यह करता हूं तो यहां पर पूछ रहा है Erase Source Object तो मुझे Erase नहीं करना है मुझे रखना है जो मिरर हुआ है तो लोग पर क्लिट है मैं एंटर दे देता हूं तो इस तरह से हमारा मिरर भी हो गया हम मैं यहां देता हूं टी आरे से मैं 12 और डिल ऑडी एल राई से तो दोस्तों इस तरह से हमारी इदर भी सेम आच्युकी है तो दौनों एक जैसे ही लग रहे है जैसे यहां पर दित रहे थे दोनों यह इतना तो बन चुपा है और यहां पर बचा है सरकल चोटा सरकल अब इसको το लगाने के लिए क使имость करकर करना होगा कैसे बनेगा वह देख लिए तो इसके लिए पहले तो इन दौनों। लाइव का को नर पर खुझे हैं जो क्लेज चाही हिर जाता हूं तो डोनों का इस तरह से यह शसे क्यिक्ट रहा है यां तो एंडिक यहां डिया नीची हम निलेन सब्सक्राइब abrasive यह है रहा है कि मैं दोस्तों सब्सक्राइब का हमारा सेंटर आख हुआ है यहाँ पर इस सेंटर से मैं सरक्ल डा 11 कि क्तेने एंटिक है तो जैसे कि इदर स्क्रदी फैल से हमारी और शुरो लगाई था ऊप dazzla ओर ये तीनों और सब्सक्राइ पर लगाना है तो इसको मैं सलेक्ट करताूは स्ट très-10 fan और अब देता हूं और अगें इन दोनों को मैं सेलेक्ट करता हूं और अगें देता हूं इस तरह सेंटर तो फाइनली हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो बनकर रेडी हो चुका है अगर आपको कोई डाउट है या पर कोई क्वेरी या सजेशन है तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रोब कर सकते हैं कोई स्टैम मिस हो गया है तो फिलीज वीडियो को अगें ठीक से देखें और जैसे कि इसमें यह कुछ चीजे रह गई है कि हमारी इतनी है या नहीं यहां पर सब्सक्राइब में इनकों 775,55 तो जैसे कि यह तो हैं उलंब तो दोस्तों इस तरह से यह हमारा एंगल भी ठीक लग चुका है तो हमारी पूरी तरह से बन कर रेडी हो चुकी है अगर आपका कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं अदर्वाइस जो भी कमांड इस ड्रोइंग में यूज हुई है उनका लिंक आपको डेस्किप्शन में मिल जाएगा वीडियो को लाइक जरू करें और चैनल पर बने रहें थैंकि दोस्तों